हेलो एवरीबॉडी, आप देख रहे हैं Physics by Ashish Kapoor. सीधी बात नो बकवास। बहुत जल्दी हम इस टॉपिक को कवर करेंगे। तो हमारे जो है आज के टॉपिक में हम बात कर रहे हैं Einstein's Photoelectric equation की। तो ये मान लिया ये हमारे पास में एक मेटल का सरफेस है और इस मेटल के अंदर आपको पता है फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। कोई भी मेटल होती है तो उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स बहुत सारे होते हैं। ऊपर से जब रेडिएशन डाला जाता है, मान लिया ये एक अल्ट्रावायलेट रेडिएशन डाला है, अल्ट्रावायलेट की फ्रिक्वेंसी काफ़ी हाई होती है, विजिबल रेडिएशन से ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होती है, ज़्यादा एनर्जी होती है। तो ये लाइट के हमने वेव्स की फॉर्म में दिखाया है, लाइट वेव की फॉर्म में चलती है, साथ ही साथ जो है वो, अ, पैकेट्स की फॉर्म में चलती है, एनर्जी के पैकेट्स की फॉर्म में चलती है, जिसे हम बोलते हैं फोटॉन्स। तो ये लाइट के फोटॉन्स हैं, यानी कि लाइट की ड्यूअल नेचर होती है, डबल नेचर होती है। एट द सेम टाइम वो पार्टिकल की तरह भी बिहेव करती है और वेव की तरह भी बिहेव करती है। और मैक्स प्लैंक जो साइंटिस्ट था, मैक्स प्लैंक, प्लैंक ने क्या बताया था कि हर एक फोटोन की जो एनर्जी होती है वो कितनी होती है, एच न्यू। तो मान लिया यहाँ पर एक नंबर ऑफ फोटोन्स जो है वो इस मेटल के ऊपर गिर रहे हैं और हर एक फोटोन की एनर्जी कितनी है, एच न्यू है। तो मेटल के फ्री इलेक्ट्रॉन्स में से, ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं इनमें से कुछ इलेक्ट्रॉन्स इन फोटॉन्स को एब्जॉर्ब कर लेंगे और इसकी एनर्जी की वजह से बाहर जंप कर जाएंगे, और इस प्रोसेस को ही हम क्या बोलते हैं, Photoelectric effect या Photoelectric emission. तो यहाँ से मान लिया एक इलेक्ट्रॉन ये था और इसने इस फोटोन को एब्जॉर्ब किया और यहाँ से पहले ये आया सरफेस तक, तो कुछ एनर्जी तो इसकी वेस्ट हो गई अंदर से सरफेस तक आने में, बाकी की एनर्जी इसकी वेस्ट हुई सरफेस से बाहर निकलने में, क्योंकि सरफेस जो है, जैसे ही आप कोई इलेक्ट्रॉन मेटल के सरफेस को छोड़ता है, तो मान लीजिए ये मेटल का सरफेस है और एक यहाँ पे एक नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन था, ये जैसे ही बाहर जंप करने की कोशिश करेगा तो अब ये यहाँ से बाहर जंप कर गया मान लिया, तो यहाँ पे ये नेगेटिव चार्ज आ गया, लेकिन जिस जगह से ये बाहर जंप किया है वहाँ पर इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई है, और इलेक्ट्रॉन की अगर डेफिशिएंसी होती है, कमी होती है, तो वहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। तो ये पॉजिटिव चार्ज इस नेगेटिव इलेक्ट्रॉन को वापस अपनी तरफ खींच लेगा, यानी इसे बाहर निकलने ही नहीं देगा। तो यहाँ पर किसी भी इलेक्ट्रॉन को किसी सरफेस से, मेटल के सरफेस से बाहर निकालने के लिए एक एनर्जी की ज़रूरत होती है, बिना उस एनर्जी के वो बाहर नहीं निकलेगा। और इस एनर्जी को हम बोलते हैं work function. Work function को हम दिखाते हैं डब्ल्यू से। तो work function is the minimum amount of energy required to remove an electron from the metal surface. और work function की वैल्यू डिफरेंट मेटल्स के लिए डिफरेंट डिफरेंट होती है। तो यहाँ पर दोबारा से मैं बताता हूँ कि यहाँ पर एक फोटोन आया, उस फोटोन ने अपनी सारी एनर्जी एक इलेक्ट्रॉन को दे दी, और उस इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कैसे कैसे डिस्ट्रीब्यूट हुई है, एक तो उसके अंदर से सरफेस तक आने में एनर्जी वेस्ट हुई, प्लस सरफेस से बाहर निकलने में यानी work function में एनर्जी वेस्ट हुई, एंड बाकी की जो एनर्जी थी उसे काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में हाफ एम वी स्क्वायर की फॉर्म में मिल गई। यानी कि एच न्यू जो एनर्जी थी फोटोन की वो थ्री तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हुई। अंदर से सरफेस तक आने में मान लिया ई एनर्जी प्लस सरफेस से बाहर निकलने में मान लिया work function डब्ल्यू प्लस बाकी की मिल गई उसे kinetic energy half m v square. If electron is already at the surface, already at the top of surface, surface पे बिल्कुल ऊपर ही ऊपर है, मान लिया ये इलेक्ट्रॉन जो है एक, एक ऐसा था जो बिल्कुल सरफेस के ऊपर था और इसके ऊपर फोटोन आके टकराया, तो ये सारी की सारी एनर्जी मतलब दो तरीके से यूज हुई, एक तो work function में और बाकी की काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में। यानी कि इसके लिए ई की वैल्यू जीरो हो गई। भाई अंदर से सरफेस तक आने में तो कोई एनर्जी वेस्ट ही नहीं हुई क्योंकि ये ऑलरेडी सरफेस के टॉप पे ही था ये इलेक्ट्रॉन, तो यहीं से बाहर जंप कर गया, तो यानी ई की वैल्यू जीरो हो गई। तो तब जो है एच न्यू की वैल्यू दो तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होगी, एक तो work function में प्लस बाकी की एनर्जी काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में हाफ एम वी स्क्वायर की फॉर्म में। तो ये वाले इलेक्ट्रॉन के लिए जो सरफेस से जंप किया है काइनेटिक एनर्जी सबसे ज़्यादा होगी। क्यों ज़्यादा होगी? यानी कि मैक्सिमम होगी। ज़्यादा क्यों होगी? क्योंकि अंदर से सरफेस तक आने में एनर्जी के वेस्टेज जीरो हुई है और वही एनर्जी एक्स्ट्रा मिल गई है इसे काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में। भाई ई जीरो हो गया है तो ये वैल्यू एच न्यू तो फिक्स है, तो ये W plus half m v square की वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी, और W भी कांस्टेंट है तो यानी हाफ एम वी स्क्वायर की वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी और ये मैक्सिमम हो जाएगी। तो यानी कि कुछ इलेक्ट्रॉन्स जो है जो सरफेस से जंप करते हैं, बिल्कुल ऊपर से जंप करते हैं बाहर की तरफ, उनकी काइनेटिक एनर्जी सबसे ज़्यादा होती है। तो हम इसी इलेक्ट्रॉन में इंटरेस्टेड हैं, इसीलिए कि Einstein ने इसी इलेक्ट्रॉन के लिए जो है ये थ्योरी दी थी। तो h nu is equal to W plus half m v square maximum. अब आप ये देखो कि जैसे जैसे हम एच न्यू की वैल्यू डिक्रीज करते चले आए, मान लिया ऊपर से हमने डाला था अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन, अल्ट्रा वायलेट की जगह अगर हम वायलेट रेडिएशन डाल देते हैं, वायलेट कलर का रेडिएशन डाल देते हैं, यानी कि हमने फ्रीक्वेंसी कम कर दी है, तो फ्रीक्वेंसी कम कर दी है, न्यू की वैल्यू डिक्रीज कर दी है, तो definitely kinetic energy half m v square maximum ये भी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। अगर हम और फ्रीक्वेंसी को डिक्रीज करते चले आएंगे, यानी न्यू अगर हम डिक्रीज करेंगे तो जो मैक्सिमम वेलोसिटी है एंड मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है वो भी डिक्रीज होती चली जाएगी, और एक टाइम ऐसा आएगा कि कोई इलेक्ट्रॉन बाहर जंप ही नहीं कर पाएगा। तो मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी अगर हम इसे दे दें जिससे कि इलेक्ट्रॉन बाहर जंप तो कर जाए, इलेक्ट्रॉन बस सरफेस तक तो आ जाए, लेकिन सरफेस से बाहर उसके पास कोई काइनेटिक एनर्जी ना हो, तो तब जो उससे फ्रीक्वेंसी हमने ऊपर से डाली है, लाइट की जो फ्रीक्वेंसी डाली है उसे हम बोलते हैं Threshold frequency. तो if threshold frequency is nu naught. Nu के सबस्क्रिप्ट में जीरो लगा दिया, न्यू जो है फ्रीक्वेंसी का सिंबल था उसके नीचे जीरो लगा दिया, तो न्यू नॉट जो है वो Threshold frequency है। तो Threshold frequency पे इलेक्ट्रॉन बाहर जंप तो कर जाएगा लेकिन उसके पास कोई काइनेटिक एनर्जी नहीं होगी, यानी कि ये वाले जो है half M V square maximum ये जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ work function में ही वो सारी एनर्जी वेस्ट हो जाएगी, यानी जस्ट जंप कराने में, बाहर निकालने, मेटल से बाहर निकालने में जंप में ही एनर्जी वेस्ट हो जाएगी। तो ये H nu naught is equal to W, this is equation number two. Equation number two से हम वैल्यू डब्ल्यू की इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देंगे। तो पुटिंग इन वन, अगर हम वन में पुट कर देते हैं तो हमें क्या मिल जाते हैं, H nu is equal to H nu naught plus half M V square maximum. और यहाँ पर ये जो न्यू नोट वाला टर्म है ये इधर आ जाएगा, एच कॉमन आ जाएगा, तो nu minus nu naught is equal to half M V square maximum, maximum kinetic energy. और यही इक्वेशन क्या है आपकी, ये Einstein की इक्वेशन है, Photoelectric equation है। इस इक्वेशन को हम दूसरे टर्म में भी लिख सकते हैं कि मान लिया अगर हमारे यहाँ से इलेक्ट्रॉन जंप कर रहा है, मैक्सिमम वेलोसिटी से जंप कर रहा है, और सामने जो है एक इसके हमने नेगेटिव प्लेट लगा दी है, नेगेटिव प्लेट है, और यहाँ और यहाँ के बीच में, इस नेगेटिव प्लेट और इस मेटल सरफेस के बीच में जो पोटेंशियल का जो डिफरेंस है वो हमने वी नोट लगाया, कैपिटल वी नोट लगाया, वी फॉर वोल्टेज, न्यू जो है वो फ्रीक्वेंसी है और ये वी वोल्टेज है, और इतना लगाया कि इलेक्ट्रॉन यहाँ तक पहुंच ही नहीं पा रहा, यानी कि स्टॉपिंग हो रहा है, stoping potential उसे बोलते हैं। तो if stoping potential, stoping potential का मतलब है इलेक्ट्रॉन को रोकने के लिए जितना यहाँ पे नेगेटिव पोटेंशियल लगाना पड़ेगा सामने एक प्लेट लगा के, उसे stoping potential बोलेंगे। If stopping potential is V naught, तो देन जो काइनेटिक एनर्जी होती है ना, half M V square maximum, ये ई वी नोट के इक्वल होती है। ई वी नोट के इक्वल कैसे होगी, क्यू वी के इक्वल होती है, काइनेटिक एनर्जी क्यू वी, और क्यू की जगह इलेक्ट्रॉन का चार्ज आ जाएगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन जा रहा है, और वी की जगह यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो, अ, stoping potential है वो आ जाएगा, तो यहाँ पे ई वी नोट आ जाएगा। ये यहाँ पे इसके अंदर रख देंगे, इक्वेशन नंबर थ्री में रख देंगे तो हमें मिल जाएगा। इसलिए इक्वेशन नंबर थ्री से हमें क्या मिल जाएगा, बाई थ्री हमें मिल जाएगा H nu minus nu naught is equal to E V naught. ये भी आपकी क्या है, Photoelectric equation है Einstein की। दोनों तरीके से हम लिख सकते हैं। तो यहाँ से हमें stoping potential के बारे में पता चल जाता है कि यानी इलेक्ट्रॉनों को रोकने के लिए जितनी पोटेंशियल चाहिए उसे हम stoping potential बोलते हैं। तो यहाँ से हम ग्राफ भी खींच सकते हैं between stopping potential and frequency. तो अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम उसे देखेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।